Hello guys, welcome to Techie Yasser YouTube channel. और गाइस Techky Yasser update के नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। गाइस गर्मा गर्म टेक अपडेट्स आप लोग लेके आ चुका हूं, तो फटाफट से पेन लो ग्लास कर देना वीडियो को लाइक। वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हैं हम तीन हज़ार लाइक्स का। I hope यहाँ पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं यार, आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। सुबह में हमने जो है Samsung Galaxy F sixty two smartphone जो इंडिया में लॉन्च होने वाला है, flagship chipset under twenty five thousand rupees. तो अगर आपने वीडियो नहीं देखे हो, पूरे specification, price point, India launch date, सारी चीजों के बारे में बताया हूं। वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में पिन कमेंट में दे दिया हूं। ये वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे पहले टेक अपडेट के बारे में। तो जैसे कि आप सभी को पता है, कुछ दिन पहले जो है व्हाट्सएप का यहाँ पर सिक्योरिटी इश्यूज वगैरह चल रहा था, बहुत सारे लोग ने उसको अनइंस्टॉल कर दिए, लेकिन उसके राइवलरी या आप बोल सकते हो Telegram जो मैसेजिंग एप्लीकेशन है उसको बहुत सारे लोग ने यहाँ पर इंस्टॉल करे। हमें लगा चलो करे होंगे, बट ऐसा नहीं है। ये जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में पूरी दुनिया में वर्ल्ड वाइड अगर आप देखोगे सबसे ज्यादा डाउनलोड वाला एप्लीकेशन जो है वो Telegram था। और उससे सबसे बड़ी बात भी यह है कि इंडिया से जो ओवरऑल जो जितने भी डाउनलोड हुए चौबीस परसेंट उसका अगर आप पूरे का काउंट करते हो तो इंडिया से डाउनलोड यहाँ पर Telegram को मिला है। तो आप समझ सकते हो व्हाट्सएप ने अपने पैर पे यहाँ पर कुल्हाड़ी मारा और यहाँ पर बहुत सारे लोग ने जो है व्हाट्सएप से आप बोल सकते हो स्विच कर लिया यहाँ पर Telegram में। वैसे आप में से कितने लोग ने यहाँ पर जो है व्हाट्सएप छोड़ के Telegram पे गए हो? वैसे मैंने तो Telegram अभी तक इंस्टॉल नहीं करा हूं। आप में से कितने लोग यहाँ पर Telegram इस्तेमाल करते हो मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। So guys next tech update की अगर हम बात करें तो आती है जम्मू एंड कश्मीर से। जम्मू एंड कश्मीर में आपको बता दूं अट्ठारह महीने से लोग सिर्फ टू जी नेटवर्क पे स्टक है। आप समझ सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी या ट्वेंटी ट्वेंटी वन में टू जी चलाना मतलब इम्पॉसिबल जैसा है, बट वहां के लोग मजबूरी में उनको यहां पर चलाना पड़ा था। लेकिन अब अट्ठारह महीने बाद जो है वहां पर फोर जी सर्विसेज को यहां पर रिस्टोर कर दिया गया है। यस, अगर आप जम्मू एंड कश्मीर में से हो तो यार कॉन्ग्रेचुलेशन कि आप भी बाकी के इंडिया वाले लोग जो फोर जी, हम तो यार डेली का है हमारी एक्टिविटी है, वैसा आप भी यहाँ पर जो है एंजॉय कर सकते हो फोर जी सर्विसेज को। वैसे आप में से कितने लोग यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में से है एंड आपका क्या टू जी से आपको कैसा यूज करके आपका एक्सपीरियंस कैसा था ट्वेंटी ट्वेंटी में, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो गाइस नेक्स्ट एक अपडेट की अगर हम बात करें तो मोटोरोला की तरफ से आपको cheapest five G smartphone India का बेसिकली, क्योंकि अगर अभी तक के हम देखते हैं ना तो जो Realme X seven offer वगैरह अगर आप लगाओगे तो अट्ठारह हजार रुपए मिलता है, तो वो चीपेस्ट है। या आपका जो है मोटोरोला का जी फाइव जी जो स्मार्टफोन है वो भी सत्रह अठारह हजार रुपए में ऑफर वगैरह में चीपेस्ट मिलता है। लेकिन उससे भी चीप फाइव जी स्मार्टफोन जो है मोटोरोला इंडिया में बहुत ही जल्दी लॉन्च करने वाला है। बताया जा रहा है उसमें नाइंटी हर्ट्ज का I P S display मिलेगा, बड़ी बैटरी देखने को मिलने वाली है एंड पंद्रह हजार रुपए की कम की प्राइस पॉइंट पे आपको फाइव जी देखने को मिलेगा।
हो सकता है प्रोसेसर वगैरह में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करे, स्नैपड्रैगन फोर एटी वगैरह जो लॉन्च हुआ था फाइव जी चिपसेट उसके साथ में दे दे। देखते हैं यहाँ पर एग्जैक्टली में मोटोरोला फाइव जी में क्या कुछ कमाल करके लाते हैं अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। वैसे बताया जा रहा है यहाँ पर कुछ ही दिनों में लॉन्च होने वाला है। जब लॉन्च होगा या कुछ भी डिटेल्स निकल के आती है तो डेफिनेटली मैं आप लोग के साथ में शेयर कर दूंगा। हाँ गाइस, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक हमारा ऑनेस्ट कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक नहीं करो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो सब्सक्राइब कर देना, ताकि ऐसे ही गर्मा गर्म लेटेस्ट ऑनेस्ट कंटेंट जो है मैं आप तक के सबसे पहले पहुंचा पाऊं। सो गाइस नेक्स्ट एक अपडेट की अगर हम बात करें तो नोकिया, एक जमाने में नोकिया का नाम ही काफी था, बट अब नोकिया मतलब एकदम से ठूस या बोल सकते हो पीछे हो चुका है। अब फाइनली नोकिया का एक लैंडिंग पेज आ चुका है फ्लिपकार्ट पे Nokia फाइव पॉइंट फोर का। इंडिया में बताया जा रहा है कमिंग सून फ्लिपकार्ट पे बताया, लेकिन इंडिया में बताया जा रहा है दस फरवरी को लॉन्च होने वाला है। एंड ये ग्लोबल लॉन्च पहले ही हो चुका है और स्पेसिफिकेशन बिल्कुल एवरेज है, मतलब एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला आपको एक डिस्प्ले देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी टू वाला चिपसेट रहने वाला है, चार हजार एम एच की बैटरी है, दस वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है, अड़तालीस मेगापिक्सल का क्वाड कैमरे का सेटअप वगैरह देखने को मिलता है। अब इंडिया में वो लोग क्या प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करेंगे मुझे पता नहीं। अगर दस बारह हजार रुपए में आता है तो नोकिया के जो टिपिकल फैन वगैरह वो लोग दे, देख सकते हैं, लेकिन अगर नोकिया अपने जो एच एम डी ग्लोबल जो है बेसिकली वो पंद्रह हजार रुपए तक अगर इसको लॉन्च कर दे या उसके ऊपर की प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करते हैं तो मुझे लग रहा है कुछ फायदा नहीं है लॉन्च करके। अगर एग्रेसिव प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करोगे, इंडिया बहुत कॉम्पिटिटिव मार्केट बन चुका है, तभी नोकिया यहाँ पर कमबैक कर सकता है। अदरवाइज नोकिया बाय बाय, हमको आपका स्मार्टफोन नहीं चाहिए। वैसे आपको क्या लगता है नोकिया अभी जो चाइनीज प्लेयर जो इतना फॉर्म में चल रहे हैं, Xiaomi, Realme या सैमसंग को भी ले लो, क्या आगे चल के नोकिया पहले जैसे अपने नाम बना पाएगा, नहीं बना पाएगा, कंपीट कर पाएगा, नहीं कर पाएगा? आपके यहाँ पर क्या ऑनेस्ट ओपिनियन ये चीज को लेके मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो गाइस नेक्स्ट एक अपडेट की अगर हम बात करें तो Redmi के फोर्टी सीरीज जो है बेसिकली जो Redmi की फ्लैगशिप किलर सीरीज है, कुछ ही दिन में यहाँ पर चाइना में लॉन्च होने वाली है। अभी रिसेंटली एक न्यूज निकल के आई थी कि यार स्मॉलेस्ट आप बोल सकते हो पंच होल आपको देखने को मिलेगा पूरी दुनिया में, उससे छोटा पंच होल हमने आज तक देखे नहीं है, तो काफी छोटा सी रहने वाला। अब देखते हैं यहाँ पर एग्जैक्टली में बेजल्स वगैरह कैसे रहेंगे। साथ ही में यहाँ पर एक और एक न्यूज निकल के आई थी कि जो Redmi के फोर्टी जो है उसमें आपको स्नैपड्रैगन का फ्लैगशिप चिपसेट स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी यहाँ पर क्वालकॉम की तरफ से लॉन्च हुआ है, काफी पावरफुल चिपसेट है। अब बताया जा रहा है इंडिया में के फोर्टी नहीं, इंडिया में जो है पोको जो है के फोर्टी को रीब्रांड करके Poco F two के नाम से लॉन्च कर सकता है, ऐसी न्यूज निकल के आई है। यार अगर लॉन्च भी कर दोगे ना और सही प्राइस पॉइंट पर अगर लॉन्च करोगे मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप इसका भी रीब्रांड करके लाओ, लेकिन हमें जो है पोको एफ वन का सक्सेसर चाहिए फ्लैगशिप चिपसेट के साथ में, अच्छे कैमरास के साथ में, अच्छे डिस्प्ले के सामने। तो आप के फोर्टी का रीब्रांड करो या कोई Redmi के या Xiaomi के कोई भी फोन का रीब्रांड करो, लेकिन सही प्राइस पॉइंट पर इंडिया में यहाँ पर Poco F two जल्दी से ला देते हैं, डेफिनेटली यहाँ पर ये स्मार्टफोन आग लगा देगा अगर स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी के साथ में आता है तो। वैसे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना Poco F two को लेके आप अभी भी वेट कर रहे हो या आपने उम्मीद छोड़ दी हो कि भाई Poco F two आने वाला नहीं है। जो भी आपके ऑनेस्ट ओपिनियन है मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो गाइस नेक्स्ट एक अपडेट की अगर हम बात करें तो Redmi Note ten, जी हाँ, B I S certification website पे जो है लिस्ट हो चुका है और एकदम एंड प्रोसेस पे है। तो इसका मतलब क्या है, फरवरी में Redmi Note ten series, Redmi Note ten, ten Pro या Max भी हो सके तो वो भी आ सकता है। एक सौ दस परसेंट कंफर्म है, बताया जा रहा है थर्ड या फोर्थ वीक ऑफ फेब में आपको इंडिया में देखने को मिलने वाला है। अब देखते हैं एग्जैक्टली में Redmi Note ten वगैरह में क्या कुछ हमें प्रोसेसर वगैरह देखने को मिलेगा। वैसे यहाँ पर लीक्स के अकॉर्डिंग तो बताया जा रहा है Dimensity eight hundred you या उससे पावरफुल वाला जो चिपसेट है उसके साथ में हमें जो Redmi Note ten series में देखने को मिलता है। अब एग्जैक्टली में देखते हैं। वैसे एक और एक यहाँ पर चीज निकल के आई थी कि ये बार जो Redmi Note ten series जो है ना Xiaomi में बहुत ही अग्रेसिव प्राइस पॉइंट पे लॉन्च करने वाला है, क्योंकि मार्केट में कंपटीशन बहुत बन चुका है, B I S पे आ चुका है, एंड प्रोसेस पे चल रहा है। अब वेट कर लेते हैं, कुछ ही दिनों की बात है। वैसे जैसे ही मुझे यहाँ पर थोड़ी सी भी हिंट मिल जाती है इंडिया लॉन्च को लेके या कुछ स्पेक्स को लेके, डेफिनेटली मैं आप लोग के साथ में शेयर कर दूंगा। तो ये सारी धमाकेदार न्यूज थी जो कि मुझे आप लोग के साथ में शेयर करना था। I hope कि आपको यहाँ पर वीडियो पसंद आई रहेगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं आपसे किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.